दोस्तों तो आज हम Leonardo da Vinci के कुछ इन्वेंशंस के बारे में बात करेंगे जो 100% आपको भी नहीं पता होगा, क्योंकि आप उन्हें उनकी पेंटिंग के लिए ही जानते हैं, जैसे कि Monalisa and the last supper. But now this video is different और लास्ट में एक बोनस फैक्ट भी है। Number one, flying machine. दोस्तों विंची के दिमाग में हमेशा चलता था कि इंसान कभी हवा में उड़ सकते हैं कि नहीं, और इसलिए उन्होंने वेल रिसर्च करके 1490 में ही फ्लाइंग मशीन का डिज़ाइन बना दिया था। और जो एरोप्लेन बनाने का क्रेडिट है वो राइट ब्रदर्स को जाता है, जिन्होंने एरोप्लेन को 17 दिसंबर 1903 को बनाया था। लेकिन 413 साल पहले ही विंची ने ये डिज़ाइन बना दिया था और आप इस डिज़ाइन में भी देख सकते हैं कि ये आज के एरोप्लेन से कितना सिमिलर है। Number two, parachute. दोस्तों पैराशूट का इन्वेंशन लुइस सेबेस्टियन लेनोरमैंड ने एटी सेंचुरी में किया था और इस पैराशूट की फर्स्ट जंप 1783 में की थी, जो सक्सेसफुली रही थी। और इस पैराशूट का जो डायमीटर है वो 14 फीट था। बट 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 जो पैराशूट का पहला डिज़ाइन था वो सबसे पहले विंची ने ही 1485 में ही तैयार कर लिया था, करीबन 300 साल पहले। और जो उनका पैराशूट का डिज़ाइन है वो थोड़ा अलग है। इसका डिज़ाइन पिरामिड की शेप का है, जिसकी लंबाई 7 मीटर थी। Number third, armour car. दोस्तों 500 साल पहले विंची ने एक लड़ाकू टैंक का डिज़ाइन तैयार किया था जो आज के मॉडर्न टैंक से बड़ा रिलेट करता है। ये डिज़ाइन उन्होंने 1487 में तैयार किया था और उनका डिज़ाइन हम एक तरीके से आज के मॉडर्न टैंक का प्रोटोटाइप समझ सकते हैं। ये डिज़ाइन का जो ढांचा है वो कछुए के शेल से बहुत रिलेट करता है, जो कोनिकल शेप का है। विंची का जो डिज़ाइन है वो कुछ ऐसा था जैसे कि एक कैनन है जो गोल ढांचे के अंदर है, जो 360 डिग्री तक घूम सकता है और ये सब एक पहिएदार गाड़ी में शिफ्ट है। इसी को देखकर आज के मॉडर्न टैंक तैयार किए गए हैं। Number four, triple barrel cannon. Well, triple barrel cannon का आइडिया भी विंची का ही था और ये आइडिया कुछ यूं आया था कि विंची के ज़माने के जो वेपन होते थे वो बहुत भारी होते थे और उससे एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए विंची ने पहिएदार गाड़ी का आइडिया दिया था, जिसे समय और ताकत दोनों की बचत। और ये डिज़ाइन उन्होंने 1481 में बनाया था। नंबर फाइव, कोलोसस। नहीं नहीं नहीं, ये डीसी वाला कोलोसस नहीं है दोस्तों। अकॉर्डिंग टू यूरोपियन डेटा सबसे पहले विशालकाय मूर्ति बनाने का आइडिया भी विंची ने ही दिया था। कोलोसस एक घोड़े की सबसे बड़ी मूर्ति है जो 1482 में विंची ने बनाने का आइडिया दिया। और तो और विंची ने इस पर काम शुरू भी कर दिया था, बट बैड लक, वो इस स्टैचू को पूरा नहीं कर पाए। अगर ये स्टैचू बनता तो ये स्टैचू 24 फुट लंबा और इसमें 80 टन ब्रॉन्ज इस्तेमाल होता। लेकिन इसकी मैं आपको पूरी कहानी सुनाता हूँ। वेल, जब सारे प्रॉब्लम विंची ने सॉल्व कर ली और कोलोसस को बनाने के लिए जैसे कि इस साइज के क्ले का ढांचा कैसे बनाया जाए और इसके कितने सारे ब्रॉन्ज को गर्म करने के लिए उन्होंने ओवन भी इन्वेंट किया। और जब सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई तो बैड लक 1494 में किंग चार्ल्स ने फ्रांस पर इन्वेड कर लिया। फ्रांस आर्मी को रोकने के लिए ड्यूक ने विंची के कोलोसस के ब्रॉन्ज का इस्तेमाल किया कैनन बनाने के लिए, जिस और एंड में विंची ने सिर्फ एक लाइन कही, मैं कोलोसस के बारे में कुछ नहीं कहूँगा। 1977 में चार्ल्स डेंट नाम का पेन पेंसिल्वेनिया का एक शख्स जो एयरलाइन पायलट और कलाकार था, इस आदमी ने कोलोसस को दोबारा बनाने का फैसला किया। उन्होंने बिना प्रॉफिट की एक संगठन तैयार की। 1994 में मरने से पहले अपने 17 साल लगाकर एंड में 1999 में घोड़े की इस मूर्ति को तैयार कर दिया और जो अब मिलान इटली को एक स्पेशल गिफ्ट के रूप में दे दिया गया। और बोनस फैक्ट ये है कि Leonardo da Vinci को फोटोग्राफिक मेमोरी थी जो डॉक्टर स्ट्रेंज में डॉक्टर स्टीफन को थी। ये ऐसी मेमोरी होती है कि जिससे आप एक सिंगल मीटिंग में ही किसी भी इंसान को डिटेल में ड्रॉ कर सकते हैं, मतलब आपको हर एक चीज़ परमानेंट याद रहेगी। इसे ही फोटोग्राफिक मेमोरी कहते हैं। और दोस्तों, अगर आप राम सेतु कैसे बना था ये जानना चाहते हैं तो लेफ्ट वाली video सिर्फ आपके लिए है, और अगर आप Monalisa के हिडन सीक्रेट्स जानना चाहते हैं तो राइट video आपके लिए है। Bye bye.